सो जैसे कि आप सभी को पता है यहाँ पर अपने Samsung Galaxy S21 FE के लिए यहाँ पर finally One UI 6.1 का अपडेट रिलीस कर दिया गया है सबसे पहले हम बात करेंगे क्या कुछ नए फीचर यहाँ पर आये तो उसका cutout भार आ जाएगा और आप इस photo को किसी और के ओपर भी आप डाल सकते लाइप इस तरीके सा अगर आपको रखना है तो editing में काफी काम की चीज़ है और काफी सही है यह drag and drop का feature आपको देखने को मिल जाता है और उसके बाद आप इसको save कर सकते हैं से काफी अच्छा feature है थोड़ा time लेता है भी जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ loading में काफी time लेता है save करने में लेकिन ठीक है यहाँ पर यह AI feature हमें देखने को मिल जाता है इसी के एक और version अगर आपके पाल दो samsung के devices हैं तो आप seamlessly ऐसे ही copy paste कर सकते हैं इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं ऐसे में उठा करके copy कर लूँ देन उसके बाद यहाँ पर किसी दूसरी picture के उपर चला जाओ और वहाँ पर जाके long press फिर से करूँ paste का option आजाएगा आपके पाद प देन आपको यहाँ पर long press करके रखना ही है इनको ठीक है और जिस भी चैट के उपर आपको भेजना है आप इस तरह के सो इसको भेज सकते हैं अब log screen के अंदर बहुत सारी customization आ गई है पहले हम अपने wallpaper को select कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर set as wallpaper पे चलेंगे वालपेपर करने कोशिश करते हैं इस wallpaper को इसके अंदर आपको कुछ option मिल जाते हैं आप फ्रेम और यहाँ पर effect का सबसे पहले हम effect की बात करते हैं तो effect के अंदर आपको काफी सारे effect देखने को मिल जाएंगे कुछ इस तरीखे से आप अलग-अलग effects लगा सकते हैं तो यह कुछ effect देखन नहीं करना है तो आप यहाँ पर effect frame में भी जा सकते हैं यहाँ पर frame में जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर select कर सकते हैं आपको किस तरीके का frame चाहिए and magic यहाँ से शुरू होता है अब आप यहाँ पर कुछ ऐसे zoom कर सकते हैं तो फोटो को कितना प्यारा लगा पहले से आपका lock screen यहाँ पर आप इसका color भी change कर सकते हैं अगर आप इसको हटाना चाहते हैं आपर इसको default भी रख सकते हैं जैसे यह था और मतलब और भी अगर आप customization करेंगे तो यह और भी अच्छा लगेगा इसके लावा इसका color भी आप चेंज कर सकते हैं background का आपको जो भी पारे होंगे इसको लगाने के लिए भी मैंने lock screen पे long press करना है आपको यहाँ पर आपको अपना fingerprint देना है दन आप उसी screen पर वापस पहुच जाएंगे उसके बाद आपको यहाँ पर आप सबसे पहले यहाँ पर time वगेरा को भी customize कर सकते हो इसका font के style भी आपको customize करने को मिल जाते हैं यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर आपको यह जो widget वाल option है यहाँ से बैटरी के widgets या फिर जिसका भी आपका लेना है like मैं यहाँ से एक दो हटा देता हूं तो यहाँ पर आप बैटरी के widgets हो गए या फिर आपर weather के बहुत सारे आ गए आपर moon का जो shape phase के side है वो दे सारे widgets आप add कर सकते हो log screen के उपर काफी अच्छी वाल तो बस दोस्तो इतने ही feature है फिलाल एक दो और हैं जैसे कि मैं clock के उपर चलता हूं यहाँ पर और clock के उपर जाकर करके आप यहाँ पर background वगेरा जैस सेलेक्ट कर सकेंगे जब आप यहाँ पर जाएंगे आप नीचे के के अंदर basically अगर S21 FE की बात करें अब आते हैं अपर disappointment वाले पार्ट में सबसे पहले अगर हम setting के अंदर चलते हैं यहाँ पर display के अंदर चलते हैं तो यहाँ पर हमें circle to search वाला feature अब देखने को नहीं मिलता navigation बाहर के अंदर जिया दोस्तों बदा पहले भी नहीं था लेकिन क्यों नहीं क्योंकि इसके अंदर आपको hardware capabilities भी देखने को मिलती है तो इसको भी देना चाहिए था या रब्देट इसके लवा आपको अभी सुनने आ रहा हुआ कि search में आप यहाँ पर summarize कर सकते हो notes में यहाँ पर summarize कर सकते हो लेकिन मुझे यहाँ पर notes के अंदर सा कोई भी feature देखने को नहीं मिला जब मैं यहाँ पर notes पे गया तो यहाँ पर मैंने कुछ करके देखा और मैं को यहाँ पर सच बताओ तो मुझे कहीं भी हो summarize वाले यहाँ पर बीच के अंदर option आ रहा है वो नहीं देखने को मिला इसके लावा दोस्तों यहाँ पर AI voice और AI assistant call assistant भी है ज कि मुझे वो भी आपर नहीं दिखाई रिया है इसके लावा वाल पे पर के ओपर भी आपर हमें नए AI वाल पेपर वाला option देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर वो भी missing मुझे लगा यहाँ पर आपको generate AI वाल पेपर आता है जो कि इस पर नहीं मुझे देखने को मिल रहा ह जब मैंने यहां पर Samsung का keyboard यहां पर install डाला था भी ठीक है तो मुझे उसके पर कोई भी AI feature देखने को नहीं मिला, जबकि at least वो तो दिया जा सकता था, summarize वगरा करने का और उस पर option है, तो वो भी मेरे साब से missing है यहां पर, और आपको लगता है कि मैंने कोई feature miss कर दिया है, तो मैं सभी audience सब उसको पहुचा आपको वीडियो काफे इंट्रेस्टिंग लगा होगा, पसंद आया तो फिर जामें चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, वीडियो कहां पर जबर से लाइक कर लिजे, कमेंट करके ज़रू बते ही का वीडियो कास लगा, मैं मिलता हो दोसो इसी तरह दो आपको वीडियो का साखा, तब तक ले बाबाए, ना बाश्कुर।